नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। आज हमारे यूट्यूब चैनल में 9000 Subscribers हो गए हैं। तो वास्तव में मैं यह लेक्चर सिर्फ आप लोगों को धन्यवाद देने के लिए बना रहा हूँ, साथ में आप लोगों के लिए एक नया अनाउंसमेंट भी रहेगा। तो सबसे पहले तो मैं आप सबको धन्यवाद देता हूं कि आपने मुझे और मेरे चैनल को इस योग्य समझा और सब्सक्राइब किया, और आज हमारा यूट्यूब परिवार 9000 सदस्यों का एक छोटा सा परिवार हो गया है और धीरे-धीरे यह कारवां आगे बढ़ रहा है। वास्तव में जब यह मैंने यह चैनल शुरू किया तो मेरा उद्देश्य सिर्फ यही था कि कुछ जो जटिल अवधारणाएं हैं जो एक छात्र के रूप में मुझे बहुत कठिन लगती थी, जब मैं छात्र था, जब मैं पढ़ाई करता था, कुछ अवधारणाएं बहुत ही कठिन लगती थी, जैसे पाश्चात्य काव्यशास्त्र है, भारतीय काव्यशास्त्र है, हिंदी आलोचना है, या फिर विमर्श वगैरह है, स्त्री विमर्श, आदिवासी विमर्श इत्यादि। तो मुझे लगा कि मुझे छात्रों की समस्याओं का समाधान करना चाहिए, तो चैनल शुरू करने का प-, मेरा उद्देश्य पहला तो यह था। दूसरा यह था कि जो ओपन विश्वविद्यालय में कुछ छात्र एडमिशन लेते हैं, तो ओपन जैसे Indira Gandhi national open universities है या फिर कोई दूसरे नेशनल ओपन यूनिवर्सिटीज़ हैं स्टेट के, तो उससे उनको स्टडी मटेरियल तो मिल जाता है, लेकिन वो समझ नहीं पाते कि परीक्षा में लिखना कैसे है, उन नोट्स को समझ नहीं पाते, तो उनको समुचित मार्गदर्शन का भाव रहता था। ये भी मेरा एक उद्देश्य था। इसके बाद जो मेरा तीसरा उद्देश्य था वह था कि विश्वविद्यालय के छात्रों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना। गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पर हर छात्र का अधिकार होना चाहिए, और यदि हम समाज के लिए कुछ कर सकते हैं, है ना, हमको, हम, हमको समाज ने बहुत कुछ दिया हुआ है, यदि हम भी चाहें तो समाज के लिए कुछ कर सकते हैं। तो मेरा टोटल फंडेबाजी मत समझिए, मैं पूरा अपना सर्वश्रेष्ठ देने का प्रयास करता हूं, तब यह बात कर रहा हूं कि समाज ने हमको जो कुछ दिया है तो हम रिटर्न गिफ्ट के रूप में कुछ न कुछ हमको समाज को देना ही चाहिए। समाज के प्रति भी हमारी प्रतिबद्धता है। तो ये कोई प्रोफेशनल यूट्यूब चैनल नहीं है कि इतने बजकर इतने मिनट में या कोई वीडियो अपलोड करूंगा, ऐसा कुछ नहीं है मेरा उद्देश्य। मेरा उद्देश्य सिर्फ है गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करना। इसके बाद कई बार ऐसा होता है कि कुछ आर्थिक परेशानियां होती हैं या फिर कुछ घरेलू परेशानियां होती हैं, जिसके कारण कुछ छात्र कॉलेज जाकर वहां पर एडमिशन नहीं ले पाते, रेगुलर स्टडीज़ को जारी नहीं रख पाते। तो क्या है, उनको भी यदि अच्छा कंटेंट मिलता है इसके माध्यम से, तो मेरा उद्देश्य था कि उन्हें भी अच्छा कंटेंट पढ़ने को मिले। और बीच-बीच में कभी मेरा लेक्चर अपलोड करने या वीडियो बनाने का मन भी नहीं करता था, लेकिन जब मैं बहुत सारे भावुक कर देने वाले संदेश देखता था, बहुत ऐसे मैसेजेस मेरे पास आते हैं। केरल के एक सज्जन का संदेश आया था जिन्होंने बावन तिरपन साल की उम्र में पढ़ाई अपनी शुरू की और आगे बढ़ाया उसको, और उन्होंने बोला कि सर मेरा एमए कंप्लीट हो गया, मैं अपनी डिग्री आपको समर्पित करता हूँ। तो बहुत ही भावुक कर देने वाले क्षण हैं। कुछ लड़कियाँ भी हैं जो किसी कारण से गांव या देहात में रहती हैं, जो नहीं पढ़ पा रही थी, उनके भी मैसेजेस आते हैं कि सर आपके कारण हम पढ़ाई जारी रख पा रहे हैं। तो मेरे लिए बहुत ही भावुक क्षण होते हैं। कुछ छात्र भी जो विभिन्न परीक्षाओं में सफल हो जाते हैं, मैं उनका नेम डिस्क्लोज़ नहीं करता, उनके भी बहुत ही भावुक कर देने वाले संदेश मेरे पास आते हैं कि सर आपके कारण वास्तव में आप अपनी मेहनत से सफल होते हैं, इसमें मेरी कोई बहुत ही छोटी सी भूमिका है। लेकिन ये जो संदेश होते हैं, हर सुबह जो आपके मैसेजेस मेरे पास आते हैं, वो मेरे लिए बहुत ही भावुक कर देने वाले होते हैं। वैसे भी जो साहित्य का छात्र होता है, मैं भी छात्र ही हूँ, तो वो थोड़ा इमोशनल होता है, भावुक होता है। तो मेरा उद्देश्य कोई प्रोफेशनल नहीं है। आप इतने दिन में आप समझ ही गए होंगे कि नहीं तो मैं रोज़ इतने समय इतने मिनट पर आपके लिए वीडियो अपलोड करूँगा, बताता या कुछ बोलता, ऐसा कुछ नहीं है। इसके बाद हमारे देश में बाल विवाह आज भी बहुत बड़ी कुरीति है, या कुछ कारणों से कुछ जगहों पर बहुत जल्दी लड़कियों की शादी कर दी जाती है, उनके मन में पढ़ने की इच्छा रहती है, आगे बढ़ने की इच्छा रहती है, तो कई बार उनको प्रॉपर सपोर्ट नहीं मिल पाता। कई बार जल्दी शादी हो जाती है कुछ अन्य कारणों से, या फिर कॉलेज दूर दराज के क्षेत्रों में होता है तो कई बार वो कॉलेज नहीं जा पाते, ओपन जो यूनिवर्सिटीज़ वगैरह से उनको पढ़ना पड़ता है या फिर प्राइवेट परीक्षा देना पड़ता है, उनको भी बहुत सारी समस्याएँ होती हैं। तो मुझे लगा कि मेरे लेक्चर्स यदि उनके लिए हेल्पफुल हों तो क्यों ना मैं कुछ करूं, जो थोड़ा बहुत मेरे पास टाइम बचता है जीवन में, उसमें कुछ अच्छा कर सकता हूँ। इसके बाद एक बहुत बड़ा फैक्टर है आर्थिक स्थिति के कारण। कई छात्र ऐसे होते हैं जिनमें प्रतिभा तो होती है लेकिन उनके पास संसाधनों का अभाव होता है। आर्थिक कारणों से वे गुणवत्तापूर्ण शिक्षा से वंचित रह जाते हैं कि बड़े शहर में जाकर रहें और दिल्ली, इलाहाबाद जैसे बड़े शहरों में जाकर वे अपनी पढ़ाई जारी रखें, तो उनके लिए भी बहुत बड़ी समस्या आती है। संसाधनों का अभाव बहुत बड़ा अभाव होता है। जो इन परिस्थितियों से गुजर रहे हैं सिर्फ वही इस बात को समझ सकते हैं, जिनकी परिस्थितियाँ सही नहीं हैं, आर्थिक परिस्थितियाँ या फिर कुछ पारिवारिक परिस्थितियाँ, तो वो हम सब के जीवन में आता है। तो यदि समाज के जो लोग कुछ अच्छा कर सकते हैं तो उनको इस क्षेत्र में ज़रूर करना चाहिए। मेरे से बहुत ही बेहतरीन लेक्चर यहाँ पर व्याख्याता और प्रोफेसर्स यहाँ पर उपलब्ध हैं, यूट्यूब में आप भी देखते होंगे। तो मेरी तो बहुत छोटी सी हिस्सेदारी है आपके जीवन में। तो उन सब का जो प्रयास है निश्चित रूप से हम सब के लिए अनुकरणीय है और एक अच्छी यूट्यूब के कारण आप लोगों के पास बहुत ही अच्छी शिक्षा पहुँच रही है। इसके बाद मेरा जो उद्देश्य था स्तरीय नोट्स उपलब्ध करवाना। मैक्सिमम कंटेंट के मैंने आप लोगों को पीडीएफ उपलब्ध करवा दिए हैं जो बहुत ही आप लोगों की परीक्षा में उपयोगी साबित हुए हैं। जैसे कि आप लोग अपने कमेंट्स में लिखते हैं, कई बार ऐसा होता है कुछ ऐसी परिस्थितियां होती हैं, कुछ टेक्निकल इश्यूज होते हैं कि मैं आपको पीडीएफ नोट्स नहीं दे पाता, तो मैं प्रयास करता हूं कि उसको अपनी वेबसाइट्स में अपलोड कर लूँ। मेरी दो वेबसाइट हैं, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि W W W dot Hindi Shikhar dot com और W W W dot Hindi Adab dot com. अदब मतलब, मतलब ये साहित्य ही होता है। तो दो मेरी वेबसाइट्स हैं, वहाँ पर भी आपको बहुत सारे बेहिसाब कंटेंट आपको मिलेंगे। तो किसी न किसी प्रकार से मैं आप लोगों को स्तरीय सामग्री, पाठ्य सामग्री पहुँचाने का प्रयास कर रहे कर रहा हूँ।
तो मेरा प्रयास है कि अब सबके सपने पूरे हों। और एक बात मैं आप लोगों को और बताना चाहता हूँ कि मैं मतलब पढ़ता बहुत हूँ, बहुत ज़्यादा पढ़ने के बाद मैं कोई लेक्चर अपलोड करता हूँ। जब तक मैं किसी कंटेंट से मैं संतुष्ट नहीं हो जाता स्वयं, तब तक ना तो मैं उसका लेक्चर अपलोड करता वीडियो और ना ही मैं उस पर डालता हूँ अपनी वेबसाइट्स पर। तो आप लोगों ने पढ़कर आप समझ भी गए होंगे, आप क्योंकि आप लोग समझे हैं तभी इतने सारे सब्सक्राइबर मेरे चैनल पर आज हैं और उम्मीद करता हूँ कि हमारा कारवां भी आगे बढ़ता रहेगा। और इसके बाद इस चैनल में मेरे बहुत सारे छात्रों की एक डिमांड थी कि sir UPSC hindi literature optional के लिए आप कंटेंट हमको उपलब्ध करवाएँ। तो ये जो नया चैनल जो मेरी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं आप, Hindi Channel UPSC, तो यह यूपीएससी के हिंदी लिटरेचर ऑप्शनल सब्जेक्ट के लिए पूरा डेडिकेटेड चैनल रहेगा। तो यह मेरा नया चैनल है और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग इस चैनल को भी आप लोगों को प्यार देंगे। लेकिन हमेशा एक ध्यान में बात अपने दिमाग में डालने की, ये मेरा कोई प्रोफेशनल और व्यावसायिक उद्देश्य नहीं है, इसलिए मैं कहीं कहीं पढ़ाता भी नहीं हूँ और ना ही मैं कोई आप कोई मेरा एप्लीकेशन है, कुछ भी नहीं है। जो कुछ है यहीं पर आपको मेरे चैनल पर मिलेगा। तो आपने जैसे मेरे उस चैनल को प्यार दिया, इसको भी प्यार देंगे। लेकिन मुझे जो करना है वह तो मैं तो करता ही रहूँगा। अब देखता हूँ कि कितने छात्र इससे लाभ उठा पाते हैं। तो ये अभी यूपीएससी पिछले बार जो परीक्षा हुआ है, अभी यूपीएससी मेंस एग्जाम का ये क्वेश्चन पेपर आप देख सकते हैं मेरे पास है। ये क्वेश्चन पेपर वन है, सिविल सर्विस मेन एग्जाम 2023, ये फर्स्ट पेपर है और यह है सेकंड पेपर। तो आपके सिलेबस पर बेस्ड मेरे लेक्चर्स इस पर आएँगे इस चैनल में। कितनी फ्रीक्वेंसी रहेगी क्या रहेगी मैं कोई वादा आपसे नहीं करता, लेकिन upsc hindi literature optional के सारे लेक्चर आपको यहीं पर मिलेंगे, सिर्फ ऑप्शनल सब्जेक्ट के। और दूसरा, इसमें मेरे कोई बहुत ज़्यादा लेंदी लेक्चर्स नहीं रहेंगे, क्योंकि इसमें जो पहला प्रश्न रहता है वह सिर्फ डेढ़ सौ अंक, डेढ़ सौ शब्दों में लिखना होता है। दोनों ही पेपर में जो पहला क्वेश्चन है ये हमेशा आपको डेढ़ सौ शब्दों में लिखना रहता है, बाकी में आपको अधिकतम ढाई सौ से तीन सौ शब्दों में लिखना रहता है। तो सबसे बड़ी समस्या छात्रों के साथ UPSC मेंस लिटरेचर ऑप्शनल में यह रहता है कि नोट्स को छोटा करना। बहुत बड़े बड़े एक घंटा डेढ़ घंटा का मैं लेक्चर बनाऊंगा, उससे कोई फ़ायदा नहीं है। तो मेरा इसमें जो कंटेंट होंगे ढाई सौ तीन सौ शब्दों के होंगे, जैसा कि आपको परीक्षा में लिखना है। तो मैं आप लोगों को मार्गदर्शन देने का भरसक प्रयास करूंगा, अधिक से अधिक कंटेंट उपलब्ध कराने का आपको भरसक प्रयास करूंगा। लेकिन मेरी आप सबसे गुजारिश यही है कि जैसे आपने मेरे उस चैनल को प्रेरणा और प्रोत्साहन दिया, अपना प्यार दिया ढेर सारा, तो इस चैनल को भी आप लोग अपना प्यार देंगे। खासकर जिनके, जिनका उद्देश्य है आगे upsc hindi literature optional लेने का जिनका उद्देश्य है, वह इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। बाकी परीक्षाओं के लिए भी उपयोगी रहेगा, लेकिन सिलेबस के अकॉर्डिंग पूरे यूपीएससी के आपके लेक्चर्स यहीं पर उपलब्ध रहेंगे। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट देकर जरूर बताएं कि मेरा यह नया चैनल, मेरा नया प्रयास आप लोगों को कैसा लगा, और उम्मीद करता हूं कि आप लोग इसमें अधिक से अधिक संख्या में जुड़ेंगे और मित्रों तक भी मेरी बात पहुंचाएंगे और हम सब मिलकर, आ, मिलजुल कर प्रयास करेंगे। और मैं चाहता हूं कि जो भी छात्र मेरे चैनल पर आए।
और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा पर उसका अधिकार हो और कुछ बहुत कुछ सीख कर जाए। एक बात हमेशा आप ध्यान में रखिए कि मैं बहुत ज़्यादा पढ़ने के बाद ही लेक्चर अपलोड करता हूँ, तो बहुत सारे किताबों का सार तत्व आपको एक ही जगह में मिल जाता है। तो इससे क्या है, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है, बहुत ज़्यादा छात्रों ने फ़ायदा भी उठाया है। तो आशा करता हूँ कि आप लोगों को मेरा यह विनम्र प्रयास भी बहुत अच्छा लगेगा और हम साथ साथ मिलकर सफलता की एक नई इबारत लिखेंगे। आप सबको पुनः बहुत बहुत धन्यवाद और मेरी हार्दिक शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।